सो कैजर तुम्हारे पास में सिर्फ आज का टाइम है अपने फेवरेट गेम्स को खेलने के लिए क्योंकि कल से तुम्हारा स्कूल दोबारा से रियोपन हो जाएगा और तुम्हारी घिसाई फिर से चालू देखो इसमें रोने वाली कोई बात नहीं क्योंकि तुम्हारा स्कूल आज नहीं तो कल खुलना ही था फाल्तू की टैंशन लेकर अपना आज का टाइम वेस्ट मत करना अपनी मम्ही को जाकर बोल दो कि आज में पूरे दिन गेम खेलूँगा और पढ़ाई कल से करूँगा सो गैजर मजाग से हटकेक नियू बैटलल गेम लाँच हो चुका है जिसके बार में हम लोग आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे और वैसे ये वाला गेम ने BGMI और Free Fire के कमपैरिसन में 3-4 गुना अचा है बट फर्क इतना आ जाता है कि वो दोनों गेम पॉपलर है उनके बार में सभी लोग जानते हैं आज जो गेम में आपको बताऊंगा वो ना तो ज्यादा पॉपलर हैं विदाउट फेस्टिंग एनी मोर टाइम इस वाले वीडियो को हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं तो गैजर सबसे पहले आप लोग यह वाला गेम पले देखो और नीचे कमेंट करके बता दो कि आपको फर्स्ट इंपरेशन में यह वाला गेम कैसा लगा अच्छा लगा बेकार लगा बहुत ज्यादा अच्छा लगा या फिर तरड़े लेवल का लगा तो अपना फर्स्ट इंपरेशन नीचे कमेंट करके ज़रूर से बता ना ठीक है तो आप लोगो की तरफ से आने वाला सबसे पहला कोशन की यह वाला गेम हमारे डिवाइस के अंदर चलेगा या फिर नहीं तो इस वाले कोशन का मैं आपको एकदम सिंपल सा अंसर देता हूँ अगर आपके पास में एक, दो या फिर 3GB RAM के स्मार्टफोन है तो यह वाला गेम आपके डिवाइस में नहीं चलेगा लेकिन इस वाले गेम का एक light version भी है तो आप लोग उसे जाकर try कर सकते हो वो आपके 2 या फिर 3GB RAM के स्मार्टफोन के अंदर easily चल जाएगा रही बाद 4GB RAM की तो यह वाला गेम 4GB RAM के अंदर चल जाएगा बट आपको गेम के अंदर जाके graphics quality को adjust करना पड़ेगा अगर आपके पास में 6 या फिर 8GB RAM के स्मार्टफोन है तो आप इस गेम को high end setting के उपर खेल सकते हो आपको कोई भी lag issue वगेरा देखने को नहीं मिलेगा और रही बाद अपने गेम की तो यह एक first person tactical shooter game है जिसके अंदर आपको 5 अलग-अलग तरह के battle ground map देखने को मिल जाएगे इस game के अंदर आप लोग को काफी सारे advanced feature देखने को मिल जाएगे आप इस game को अपने दोस्तों के साथ में multi player खेल सकते हो एंड communication करने के लिए आप लोग mic on करके बातचीत कर सकते हो या हुई ना बात सो गेचर अब हम लोग बात करेंगे final step की यानि की इस game को कैसे download करना है और कैसे इस game के अंदर login करना है VPN को download करने के बाद मैं आप लोग को play store की setting में जाना है वहाँ पर जाने के बाद मैं आप लोग को clear cache के उपर click करना है और दूसरी बार मैं आप लोग को play store का सारा data delete कर देना है data delete करने के बाद मैं आप लोग को VPN का इस्तमाल करना है और Brazilian server से connect हो जाना है उसके बाद में आप लोग को Play Store के उपर जाना है, सर्च करना है, Arena Breakout, गेम आपके सामने आजाएगा, Simply Install के उपर क्लिक कर देना, Play Store के उपर गेम का Size दे 0.95 GB, जब आप लोग गेम को First Time Open करोगे, तो Resources File डाउनोड होगी, जिसका Size होगा, Around 1.4 GB के आसपास, तो अगर हम लोग ब लॉग इन कर सकते हो, या फिर आप लोग मेरी तरह इस गेम के इंदर ऐसा Guest भी लॉग इन कर सकते हो, So Guys, यहाँ पर मैं आप लोग को गेम की A to Z सारी डीटेल बता दिये, जो की मेरे को पता थी, तो एक तगड़े लेवल का New Battle Wall Game आप लोग का वेट कर रहा है, तो इस वाल अमेजी वीडियो के इंदर दोपारा मिलता हूँ, तब तक के लिए आप सबी लोग को बाई बाई च्पक्विल दोर में आप पर दोग की रिवल इस वीडियगि सबी लिभाव शोर का बाई इंदर झाप कर दो इंदर तॉक्ट हाँ